हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? थोड़ी सी समस्या है लेकिन कोई बात नहीं, हम आगे बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे। हमारे पास सिर्फ और सिर्फ 50 दिन बचे हैं एग्जाम को, तो मैंने सोचा क्यों ना कॉस्ट अकाउंट के अंदर आपको 50 दिन में कैसे कैसे तैयारी करना चाहिए वो सारी बातों पे डिस्कशन किया जाए। हमारे पास कॉस्ट अकाउंट में कितने चैप्टर्स हैं उसको देखा जाए। सर 50 डेज कैसे बचे हैं? सर 50 डेज आप मान के चलिए कि आपका एग्जाम जो है आपका 23 मई के आसपास है, यानी 20 मई मान लीजिए, मोटा मोटा आप टेंटेटिव ले लीजिए, ठीक है। तो मार्च का 20 दिन और अप्रैल का मान के चलिए 30 दिन, और 15-20 तारीख वो है जो कि बीच में आपके पास है। तो 50 से 60 दिन कहूँगा मैं, 60-65 दिन हो सकता है, लेकिन हम एक 50 दिन का लेके चलेंगे। 10 दिन का हम बीमार पड़ जाते हैं, कहीं घूमने जाना पड़ सकता है, शादी में जाना पड़ सकता है, उसका एक बैकअप ले लेते हैं, ठीक है। 50 दिन में हमारे पास कॉस्ट अकाउंट की हम बात करें तो सर कॉस्ट अकाउंट में यूनिट वन, यूनिट वन है सर। सर यूनिट वन के अंदर ना हमारे पास सिर्फ एक चैप्टर है जो कि प्रैक्टिकल है, एक चैप्टर है जो कि प्रैक्टिकल है सर, और वो जो प्रैक्टिकल चैप्टर है दैट इज है कॉस्ट शीट। कॉस्ट शीट जो हमारे यूनिट वन के अंदर एक प्रैक्टिकल चैप्टर है। इसको करने में आपको कम से कम मान के चलो 4 डेज का टाइम लगेगा अगर आप सारी चीजें करते हो तो। मैं डेज भी काउंट करा दूं, ठीक है ना। इसके बाद आप करोगे सर मटीरियल, मटीरियल, ठीक है। मटीरियल करने में आपको आराम से कम से कम 5 से 7 दिन का टाइम लगेगा। सर एग्जाम के अंदर मटीरियल वाले में से जरूर क्वेश्चन पूछा जाता है, दैट इज यूनिट 2 है ये। यूनिट 2 के बाद एक चैप्टर हमें यूनिट वाइज नहीं चल रहा, मैं वैसे ही चल रहा हूं। इसके बाद आता है हमारा लेबर। सर जो बच्चे कहीं भी पढ़ रहे हो, मैं तो उसके हिसाब से प्लान बनाता हूं, मैं ये नहीं कह रहा जो मेरे से पढ़ रहे हैं। लेबर के अंदर हार्डली आपको 2 डेज लगने हैं, मैं सारे चैप्टर लिख देता हूं। इसके बाद आपका आता है सर, अब कैसे कैसे करना है वो भी बता दूंगा। इसके बाद आ जाता है सर लेबर के बाद ओवरहेड। ओवरहेड बेसिकली ओवरहेड के अंदर दो पार्ट में बटा हुआ है, तो ओवरहेड को करने में कम से कम 4 डेज लगने हैं, 4 दिन लग जाएंगे आपके। सर इसके बाद क्या आएगा सर, इतने सारे चैप्टर पे चैप्टर आए जा रहे हैं, बिल्कुल। इसके बाद है मशीन आवर रेट। सर इसमें थोड़ा टाइम टेकिंग है, ये मान के चलिए 6 दिन ले जाएगा, 6 डेज। आप डेज देखेंगे कैसे जा रहा है आपके पास से, 4 दिन, 5, 2, 6, इस तरीके से जा रहा है, मतलब बहुत। इसके बाद है हमारा कॉन्ट्रैक्ट।
कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट इसके अंदर लगभग लगभग हमारे चार दिन में हो जाते हैं, चार से पाँच दिन लग जाते हैं, ठीक है ना? कॉन्ट्रैक्ट के बाद हम बात करें सर, इधर लिखते जाता हूँ चैप्टर, ठीक है ना, क्योंकि इधर तो ऊपर चला जाएगा। Process account, process account sir इसके अंदर कितना टाइम लगता है सर? ये थोड़ा लंबा चैप्टर है, छः दिन इसमें भी मान लो आप, ठीक है। प्रोसेस के बाद अगर हम आगे बढ़ें तो है service cost, service cost sir ये अगर आपने मशीन आवर कर लिया तो इसमें तीन दिन लगेंगे, थ्री डेज। इसके बाद सर है हमारा रिकंसिलेशन, बाकी इसके बाद और भी ले लेते हैं, चलो job batch costing, job batch and single output, single output ये चैप्टर है, इसमें से भी सवाल पूछे जाते हैं, इसमें भी चार दिन मान लो। इसके बाद चैप्टर है हमारा सर रिकंसिलेशन, रिकंसिलेशन, रिकंसिलेशन की अगर हम बात करें सर तो रिकंसिलेशन में आपको फोर डेज इनफ है, फोर डेज में अगर आप पढ़ते हो तो इनफ हो जाता है। इसके बात करें तो नॉन इंटीग्रेशन और इंट, ये हमारा लास्ट चैप्टर है इंटीग्रल नॉन इंटीजर, इसके अंदर मान के चलो टू डेज। लगभग लगभग मैंने पूरे चैप्टर्स कवर कर लिए हैं। बात करें तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और ये दस चैप्टर है टोटल। अब डेज अगर काउंट करें तो चार दिन, पाँच, चार और पाँच नौ, दो ग्यारह और चार पंद्रह, पंद्रह और छः इक्कीस, इक्कीस और छः हमारे हो जाते हैं सत्ताईस और तीस, तीस और चार चौंतीस, चौंतीस और चार अड़तीस और दो पचास। ऐसा नहीं है कि मैंने पहले से कोई, जितने लगते हैं मैं उतने टाइम बता रहा हूँ, मुझे याद भी नहीं था, एग्जैक्ट डिजिट बैठ गया है ये। और एक तो मेरे ख्याल पाँच ऊपर रह ही गया, पचपन दिन का हो गया लगभग लगभग मान के चलो हम स्पीड में लेके चले तो इतने इतने समय हमें एक पेपर मतलब एक चैप्टर में देने पड़ेंगे, जिसके अंदर सर कैसे पढ़ाई होगी सर, आपका बुक जो लगने वाला है cost account, मैं कॉस्टिंग की बात कर रहा हूँ सर, ये ये मैं बात कर रहा हूँ सर कॉस्ट की, ये भी पता होना चाहिए बच्चों को। तो जो बुक है हमारा, बुक कॉस्ट के अंदर लगेगा महेश्वरी मित्तल, जिसमें से मैं क्वेश्चंस कराता हूं आपको, प्लस इसके अंदर टेन ईयर लेंगे हम शिवदास का, शिवदास का क्या लेंगे सर, प्लस टेन ईयर लेंगे, प्लस महेश्वरी मित्तल बुक लेंगे हम, ठीक है।
अब इन दोनों को कवर कर लेंगे हम। अगर हम इसको इस सिस्टमेटिक तरीके से पढ़ते हैं, सिर्फ कॉस्ट अकाउंट की बात कर रहा हूं, चाहे बच्चा प्रोग्राम का हो चाहे बच्चा ऑनर्स का हो, उसे कोई दिक्कत नहीं होने वाली, वो फ्रीली एकदम पढ़ सकता है, ठीक है ना। मतलब एग्जाम के अंदर कोई टेंशन ही नहीं लेना, सब थ्योरी व्योरी कवर हो जाएगा। बस ये होना चाहिए कि आप जाना है एग्जाम में, एग्जाम नहीं आ रहा है जल्दी से, एग्जाम में जाना है, लिखना है, लेकिन बशर्ते इसमें पर डे जो मैंने डेज बताया तो इसका मतलब 24 घंटे नहीं है, पर डे कम से कम 2 आवर्स आपको देने पड़ेंगे, 2 घंटे तो आपको देने पड़ेंगे इस सब्जेक्ट के लिए। और ये इतना इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, आगे फर्दर आप स्टडी करोगे तो ये काम आएगा ही आएगा, चाहे सीए करो, सीएमए करो, एमबीए करो, तो ये सब्जेक्ट आएगा आएगा आपका, ठीक है ना। तो ये सारा का सारा हमारा सिनेरियो है पूरा का पूरा। सर छोटी सी जानकारी और भी दे दे, कुछ बच्चे बोलते हैं सर हम कैसे करें। देखो मैं आपके लिए यूट्यूब पे वीडियो डाल रहा हूं। अब आपने सुना ही होगा कि भाई गूगल ने थोड़े से प्राइसेस वगैरह इंक्रीज करना चालू कर दिया है, मैंने वीडियो डाला भी है, तो यूट्यूब के ऊपर तो हम हम डाल रहे हैं, अब जब तक चैनल है तब तक डाल ही रहे हैं। इसके बाद कुछ नहीं पता कि भैया कब डिलीट कर दे, डिलीट कर दे, यूट्यूब वाले देख के भैया हमारी बुराई कर रहे हो तुम डिलीट कर दें। दूसरा, हम जो है यूट्यूब के ऊपर हमने ये डाला। दूसरा पॉइंट अगर हम देखें तो हम एप्लीकेशन पे काम करते हैं। एप्लीकेशन पे अगर जो बच्चे बहुत अच्छे हैं पढ़ने में, बहुत ही आ, मतलब ब्रिलियंट है, सब समझ में आ रहा है, no need to buy any course, कुछ नहीं बाय करना सर, वो वैसे ही अच्छे नंबर ली आएंगे। जो स्टूडेंट एवरेज है और जो स्टूडेंट बिलो एवरेज है, अब लेकिन भैया कौन अपने आप को एवरेज कहेगा और कौन कहेगा बिलो एवरेज, हर कोई तो यही कहता है कि हम तो भैया बहुत स्ट्रांग हैं। अब देखो एवरेज और बिलो एवरेज की डेफिनेशन ये देख लो कि आपने 11वीं और 12वीं के अंदर या semester 1 के अंदर और 2 के अंदर स्पेशली कॉर्पोरेट अकाउंट का पेपर देने टाइम पे आपको डर लगा था या नहीं लगा था, आपको वहां पे सारी बातें समझ में आ रही थी या नहीं आ रही थी, आपने वहां पे पढ़ाई करी थी या नहीं करी थी। अगर ये सारी चीजें आप देखते हो कि भैया हमने वहां पे पढ़ाई कम करी थी, हमने वहां डर भी लग रहा था पेपर में, तो आप मान लो कि एक आप एवरेज बच्चे हो। और जो बच्चे को लगता है कि यार हमने पढ़ाई कम करी थी और पढ़ा भी बहुत था लेकिन समझ ही नहीं आता यार, अकाउंट्स दिमाग में जाता ही नहीं, तो आप समझ लो कि आप बिलो एवरेज में आ गए। और जो बच्चे ऐसे थे जो कि पेपर में जाके फटाफट लिखे, बहुत अच्छे 8 9 सीजीपी आ गए, तो वो इंटेलिजेंट बच्चों के कैटेगरी में आ गया। अपने आप को जज करने का एक मैं पैरामीटर बता रहा हूं, क्योंकि हमारा मन कभी भी नहीं मानता कि मैं नालायक हूं।
लेकिन ये सबसे बड़ी बेवकूफ़ी है, अगर हम जिस पोजीशन पे खड़े हैं, मैं ये चीज़ें अच्छे से नहीं बता सकता तो नहीं बता सकता, मैं ये सब्जेक्ट नहीं पढ़ा सकता तो मुझे एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि मैं नहीं पढ़ा पा रहा हूँ आप सभी को ये सब्जेक्ट, वो सब्जेक्ट छोड़ दे, देना चाहिए। तो ऐसे ही अगर जो बच्चे बिलो हैं तो मैं कहूँगा आप लोगों को ना मेंटोरशिप यानी गाइडेंस की जरूरत पड़ेगी, जिसके अंदर आप सभी बच्चों को मेरे हिसाब से एक कोर्स का जो कि मिनिमम प्राइस है हमारा फोर सेवन फाइव रुपीज, अभी ऑफर भी चल रहा है, शायद अगर जी बी पी एस आ गया तो ये मान के चलो फोर सेवन फाइव की जगह पे छह सौ पचास रुपये आ जाएगा, जिसमें आपका सौ डेढ़ सौ दो सौ रुपये का नुकसान ही हो जाना है। तो मेरा मानना है कि भैया अभी ये प्राइस है, वो बच्चे अगर प्लान कर रहे हैं जो बच्चे के यार मैं कोर्स लेके कर लूंगा, तो डोंट वेट, आप जीबीपीएस लग जाएगा तो फिर कोर्स का प्राइस हम रिड्यूस नहीं कर पाएंगे, मतलब वो तो आपको अलग से ही देना पड़ेगा चाहे कैसे भी रिड्यूस करें। अभी आप बाय कर सकते हो सर, रिकॉर्डेड क्लास है इसके अंदर, रिकॉर्डेड सारी के सारे रिकॉर्डेड क्लास और डेली मतलब लाइव क्लास भी होता है सर। ये कब होता है सर? टीटीएस में। और कल से, कल से न्यू चैप्टर स्टार्ट होने जा रहा है, इसके अंदर न्यू चैप्टर स्टार्ट होगा सर। सर कौन सा न्यू चैप्टर स्टार्ट होगा सर? न्यू चैप्टर स्टार्ट होने वाला है कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट। तो अभी आप कर सकते हैं और पिछले कुछ पॉइंट्स रिवाइज करके आप जा सकते हैं, आपको डाउट सॉल्विंग वगैरह सारी चीजें मिल जाती हैं। होपफुली आपको समझ में आया होगा और आप इस प्लान के ऊपर स्पेशली फोकस करोगे तो अब आप पढ़ना चालू कर दो। मैंने टाइम भी बता दिया कैसे करना है, उसके हिसाब से पढ़ना है। अगर आपको किसी बच्चे को कोर्स वगैरह से रिलेटेड जानकारी चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक, नंबर सब कुछ गिवन है, आप वहां से कम्युनिकेट कर सकते हैं। थैंक यू सो मच, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। इतने आप पढ़ते रहिए और हैप्पी शिवरात्रि।